हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios। तो आज हम देखेंगे कि कैसे हम CorelDRAW में Symmetry Option का यूज़ कर सकते हैं। तो Symmetry Option का यूज़ होता है symmetrical, obviously symmetrical object create करने के लिए। ज़्यादातर सिमेट्रिकल लोगोज क्रिएट करने के लिए इसका बहुत यूज़ होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले देख लेते हैं सिंपल एग्जाम्पल के साथ कि एक्चुअली है क्या Symmetry. तो अगर सपोज़ मैं कोई शेप ड्रॉ कर रहा हूँ पेन टूल का यूज़ करके और एग्जैक्टली मुझे सेम चाहिए दूसरी साइड में, क्योंकि हम कितना भी ट्राई करें हंड्रेड परसेंट तो आएगा नहीं। अगर हम ट्रेस करके लोगो क्रिएट कर रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट आएगा ऐसे बोल नहीं सकते, या बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो सबसे पहले मैं जाता हूँ ऑब्जेक्ट में और यहाँ पे देखिए Symmetry Option है, क्रिएट न्यू Symmetry. तो यहाँ पे अभी ये जो मिरर लाइन्स है वो मैंने सिर्फ वन रखी है और जो एंगल है, एंगल ऑफ रोटेशन, वो मैंने नाइन्टी रखा है। तो इससे क्या होगा, देखिए यहाँ पे अगर मैं कोई भी शेप ड्रॉ करता हूँ एक साइड में, जैसे कि मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ, देखिए तो ऑटोमेटिकली ये देखिए जो भी मैं करूँगा वो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हो ये क्रिएट होगा ऐसे कुछ इस तरह से। और इसको अगर मैं फिनिश करूँ, एस्केप में प्रेस करता हूँ तो कुछ इस तरह से दिखेगा। और अगर मैं यहाँ पे फिनिश क्लिक करूँ तो ये शेप बन गया, देखिए ये शेप बन गया। अभी ये सारे ऑब्जेक्ट्स क्या बन जाते हैं, एक दूसरे के साथ लिंक हो जाते हैं। तो यहाँ पे मैं ब्रेक लिंक कर देता हूँ तो ये लिंक ब्रेक हो गई ये सारे। उसके बाद हमें अनग्रुप करना पड़ेगा, देखिए अनग्रुप, इसको मैं डिलीट कर लेता हूँ, दो बार हो गया क्योंकि ये हमने यहाँ पे लिया था इसलिए वो दो बार हो गया। तो यहाँ पे अभी जैसा कि आप देख सकते हो ये तो सिर्फ एक लाइन है, लेकिन अगर हम स्मार्ट फिल टूल का यूज़ करें तो इसको एक शेप ऐसे बना सकते हैं और दोनों को सिलेक्ट करके ऐसे यहाँ पे हल्का सा इसको डिलीट कर देते हैं, इसको डिलीट, इसको थोड़ा सा ओवरलैप कर देते हैं और इसको ये बन गया, मतलब सिमेट्रिकल शेप। लेकिन हम एक लोगो के साथ ट्राई करते हैं। अभी देखिए ये लोगो है। अभी यहाँ पे अगर हम देखें तो दोनों साइड केयरफुली अगर हम देखें तो सिमेट्रिकल है, जैसे कि यहाँ पे जो भी शेप है, जो भी एंगल है, कर्व है, वो सारा सेम दूसरी साइड में भी सेम है। आप किसी भी साइड को अगर कंपेयर करके देखें तो, तो अगर हम ट्रेस करें पेन टूल से, अगर हम ट्रेस करें तो बहुत ही मुश्किल है, जैसे कि नियरली इम्पॉसिबल है कि सिमेट्रिकल हंड्रेड परसेंट करेक्ट आए, एक साइड दूसरी साइड से हंड्रेड परसेंट मैच हो, ये बहुत ही मतलब पॉसिबिलिटी इसकी बहुत ही कम हो, कम है। लेकिन अगर हम Symmetry का यूज़ करें तो एग्जैक्टली जैसा हम एक साइड में बनाएंगे वैसा दूसरी साइड में आएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये लोगो हमने पहले से ही ले लिया है, तो हम जाएंगे ऑब्जेक्ट में, Symmetry में, और देखिए क्रिएट Symmetry, और इसको सबसे पहले तो सेंटर में रखना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं जूम करता हूँ इसको, तो इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है इमेज की, लेकिन एग्जाम्पल ये मुझे अच्छा लगा Symmetry के मामले में, तो ये मैंने ले लिया। तो देखिए ये एग्जैक्टली मैंने सेंटर में ले लिया है। तो मैं एक ही साइड सिर्फ ट्रेस करूँगा पेन टूल का यूज़ करके। देखिए इसको हल्का सा मैं ऊपर ले लेता हूँ, ये रहने देते हैं। पेन टूल, देखिए पेन टूल लिया और ट्रेस आप किसी भी तरीके से कर सकते हो जो आपको आसान लगे। तो मैं यहाँ पे ऐसे ट्रेस करना इसको शुरू कर देता हूँ। तो अगर आपको लगता है कि कर्व आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो तो वैसे भी कर सकते हो, लेकिन मैं पहले स्ट्रेट लाइन क्रिएट करके इसको कर्व में कन्वर्ट करूँगा। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया ये, और जैसा कि आप देख सकते हैं दूसरी साइड में ऑटोमेटिकली जो भी मैं कर रहा हूँ वो रेप्लिकेट हो रहा है ये। और ट्रेसिंग के समय जैसा आपको याद होगा कि जहाँ पे एजेस है वहाँ पे क्लिक कीजिए, शार्प पॉइंट बन जाएंगे। अभी देखिए इसको मैं शेप टूल का यूज़ करके, देखिए शेप टूल सारे नोड्स में सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसमें कोई चेंज नहीं होगा अभी क्योंकि ये हम चेंज नहीं कर सकते, इनएक्सेसिबल है, ये एक ही साइड हम चेंज कर सकते हैं। तो इसको मैं सिलेक्ट करके देखिए कन्वर्ट टू कर्व कर देता हूँ और इसको वन बाय वन इसको प्रॉपर मैच करने की कोशिश करता हूँ। ये पॉइंट की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको डिलीट डबल क्लिक करके ये देखिए यहाँ से ये प्रॉपर जितना अच्छे तरीके से हो सके वो कीजिए। मैं यहाँ पे बहुत ही फास्ट कर रहा हूँ, लेकिन जब आप रियल में बनाएंगे तो बहुत ही स्लोली कीजिए और जितना आप टाइम स्पेंड करेंगे उतना वो अच्छा बनेगा लोगो, क्वालिटी उसकी अच्छी होगी। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने जैसे मैं कर रहा हूँ, आप अगर देखें तो वैसा यहाँ पे चेंज हो रहा है। ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे चेंज हुआ और इसको मैं और इसको डबल क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ, हल्का सा इसको यहाँ पे रख देता हूँ। तो देखिए एग्जैक्टली जैसे मैंने बनाया वैसे ये बन गया। इसको अगर मैं फिनिश करूँ तो वापस ये एक ही बन जाएगा जो इमेज और ये थी। तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ब्रेक कीजिए, उसके बाद बाहर क्लिक करके इसको अनग्रुप कीजिए, तो ये अनग्रुप हो जाएगा। ये देखिए ये वाली, और इसके बाद देखिए ये इसके अंदर वापस बन गया। तो और एक इसको डिलीट कर देता हूँ। तो इसको मैं कलर दे देता हूँ कोई भी, जैसे कि देखिए ये कलर दे दिया, इसको डिलीट, और इसके बाद में इसको वेल्ड कर दिया। जैसे कि यहाँ अंडू करके दिखाता हूँ, वेल्ड ऑप्शन हमें यूज़ करना है। एक से ज़्यादा अगर हम ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं तो ये ऑप्शन शेपिंग ऑप्शन आ जाते हैं, ये वेल्ड, तो ये लोगो बन गया बिल्कुल ही हंड्रेड परसेंट। ये क्या हो गया, सिमेट्रिकल बन गया। तो ऐसे लोगोज खास तौर पे सिमेट्रिकल लोगोज अगर हमें क्रिएट करने हैं तो ये बहुत ही यूजफुल ऑप्शन है। और इसमें और भी अगर हम देखें तो एक से ज़्यादा भी हम क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कोई यहाँ पे शेप ले लिया, जैसे ये शेप ले लेता हूँ मैं, और मैं जाता हूँ यहाँ पे ही ले लेता हूँ सेंटर में, इसको कलर देता हूँ कोई भी, राइट क्लिक करके इसकी आउटलाइन, और मैं जाता हूँ ऑब्जेक्ट Symmetry. अगर मैं, मुझे नज़दीक चाहिए ये लाइन के, लाइन भी शिफ्ट कर सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पे ये है, तो मुझे अगर मैं यहाँ पे मिरर लाइंस बढ़ा दूँ तो कुछ इस तरीके से आएगा, ये देखिए प्रॉपर ऐसे आ जाएगा। अगर इसको मैं चेंज करता हूँ, देखिए मैं यहाँ पे जाता हूँ डिस्टॉर्ट में, और यहाँ पे पुश एंड पुल डिस्टॉर्ट है, तो इसको अगर मैं ये देखिए ऐसे करूँ तो सारे चेंज हो जाएंगे। अंडू कर देता हूँ, ऐसे बनाऊँ तो सारे चेंज हो जाएंगे। फिनिश करूँ तो देखिए ये ऐसे बन गया एक साथ। अगर इसको चेंज ये करना है तो ब्रेक लिंक कीजिए तो और अनग्रुप कीजिए तो ये सेपरेट बन जाएंगे। तो कुछ इस तरह से हम डिज़ाइंस वगैरह भी क्रिएट कर सकते हैं, कुछ अच्छे अच्छे पैटर्न्स भी क्रिएट कर सकते हैं। वापस आपको दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे शेप ले लिया, कोई भी शेप आप ले सकते हो या आप क्रिएट कर सकते हो पेन टूल का यूज़ करके। ऑब्जेक्ट Symmetry, ये देखिए यहाँ पे जितने आप करोगे वो, ये देखिए इसको मैं छोटा कर देता हूँ ताकि डिस्टेंस थोड़ा रहे। देखिए जितने आप बढ़ाए उतना ये होगा। और इसका अगर आप शेप चेंज करें, इसको कंट्रोल क्यू कर देता हूँ, वैसा वो पूरा चेंज होगा। देखिए फिनिश। तो ये Symmetry का यूज़ है। मैं तो इसका ज़्यादातर यूज़ करता हूँ सिमेट्रिकल लोगोज क्रिएट करने के लिए। तो ये मैंने ट्रेस करके आपको दिखाया, आप खुद से पेंसिल से लोगो ड्रॉ करके उसको, उसका फ़ोटो खींच के उसको बाद में मतलब रियल फ्रेश लोगो आप क्रिएट कर सकते हो Symmetry का यूज़ करके। तो बहुत ही यूज़फुल ऑप्शन है, आप ज़रूर इसका यूज़ करके देखिएगा और मुझे बताइएगा कि इसका आपको कैसे यूज़ हुआ। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you and I see.